नमस्कार, सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं आज के वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं मंगल ग्रह के बीज मंत्र के बारे में जानकारी। आज की वीडियो में जानिए मंगल ग्रह का बीज मंत्र क्या है, इसे किस प्रकार से सिद्ध कर सकते हैं। साथियों, मंगल के कारकत्व में जो वस्तुएं आती हैं वह है हिम्मत, शक्ति, पराक्रम, उत्साह, बल। भाई, हमारे शरीर में उत्साह, एनर्जी के कारक मंगल देवता हैं और छोटे भाई बहनों के कारक मंगल देवता हैं। इसके अलावा जो है मांगलिक दोष का निर्माण यदि कुंडली में हो रहा है तो उसका भी दुष्प्रभाव कम होता है। मंगल देव कुंडली में किसी भी स्थिति में विराजमान हो, अब मंगल देव के बीज मंत्रों का जप करेंगे आपको लाभ ही होना है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो जानते हैं कैसे कर सकते हैं मंगल का जप। साथियों, यदि पहली बार चैनल को देख रहे हैं तो ऐसे ही फिर वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। आइए जानते हैं क्या है मंगल का बीज मंत्र। मंगल का बीज मंत्र जो है वह इस प्रकार से है: ओम अंग अंगारकाय नमः, ओम अंग अंगारकाय नमः। यह मंगल का बीज मंत्र है। इसको आपको सबसे पहले याद कर लेना है, इसका सही उच्चारण आपको कंठस्थ कर लेना है मंत्र जाप शुरू करने से पहले। तो मंगल के मंत्रों का जो जाप किया जाता है उनकी संख्या है दस हजार। दस हजार बार जपने से यह मंत्र सिद्ध होता है। कलयुग में चार बार करो कहते हैं अनुष्ठान, तो आप दस दस हजार के चार अनुष्ठान यानी चालीस हजार जप सकते हैं। ऐसा करने से और ज़्यादा लाभ आपको मिल जाता है। इसको जपना कैसे है, किसी भी मंगलवार से आप इसको शुरू कर सकते हैं। शुक्ल पक्ष का मंगलवार मंगलवार लें तो बेस्ट रहता है, नहीं तो आप किसी से भी कर लें, इसमें कोई नुकसान नहीं है। अगर आप जल्दी करना चाह रहे हैं और कृष्ण पक्ष में ही आपके पास मंगलवार आ रहा है, शुक्ल पक्ष दूर है, तो आप कृष्ण पक्ष के मंगलवार से भी करें, आपको लाभ ही होगा। सवेरे इसका जप करना चाहिए। लाल चंदन की माला बेस्ट रहती है, या मूंगे की माला से भी आप जप कर सकते हैं और तुलसी की माला भी आप प्रयोग कर सकते हैं। जप करने से पहले क्या करना है कि आपको संकल्प लेना है कि हे मंगल देवता, मेरा नाम ये है, मेरा गोत्र ये है और आज इस तिथि पर, इस नक्षत्र पर मैं आपके बीज मंत्र ओम अंग अंगारकाय नमः के दस हजार बार जप करने का संकल्प लेता हूँ। इस जप में कोई त्रुटि हो तो उसके लिए क्षमा चाह, चाहता हूँ आपसे। इस प्रकार से आप प्रार्थना करें। अपनी मनोकामना आपकी कोई विशेष है तो उसका भी आप जो है उच्चारण करें कि मेरी यह मनोकामना है, इस निमित्त में यह जप कर रहा हूँ। तो इस प्रकार से आप मंगलवार के दिन इस जप का प्रारंभ कर सकते हैं।
दस हजार यानी सौ माला जाप करना है।
अगर समय रहता है तो एक ही दिन में आप कर सकते हैं।
नहीं समय रहता है तो आठ दिन में करें, एक मंगलवार से शुरू करें, अगले मंगलवार तक ख़त्म करें। तो आठ दिन में आप इस प्रकार से कर सकते हैं। तेरह माला आपको डेली जपना होगा। जो आठ दिन में आप अनुष्ठान पूर्ण करें उसमें आपको ब्रेक नहीं करना है, कंटिन्यूस करना है और बीच में मांस मदिरा इत्यादि का सेवन नहीं करना है। बाकी आप सब लोग जानते ही हैं कि पूजा और कोई अनुष्ठान या कोई भी हम शुभ कार्य करते हैं तो किन किन वस्तुओं की पवित्रता हमें बनाए रखनी है। जितनी ज़्यादा पवित्रता श्रद्धा होगी उतना ज़्यादा और जल्दी रिजल्ट मिलता है। ऐसा विश्वास किया जाता है कि मंत्र जाप पूरा होने के 45 डेज बाद रिजल्ट पूरा आना शुरू होता है। एक बात आपको और याद दिलाना चाहूँगा कि मंत्र जाप करने के बाद 10% का हवन का नियम भी शास्त्रों में बताया गया है। अगर 10% कंपलसरी नहीं हो पा रहा है तो 108 बार कम से कम करें। 108 से जितना ज़्यादा हवन कर पाएँ उतना बेटर है। और जब आपका जप पूरा हो जाता है, फिर जप पूरा होने के बाद 108 बार प्रत्येक मंगलवार को भी आप जप करें तो आपको लाभ ही होगा। और जब आपका जप पूरा हो जाए तो कुछ दान मंगल की वस्तुओं के निमित्त, लाल वस्तुओं का कुछ दान आप मंगल देव के मंदिर या हनुमान जी के मंदिर में दे सकते हैं। पर यदि कुंडली में मंगल उच्च के हैं या योग कारक पॉजिटिव है या स्वग्रही बैठे हैं तो दान न करें। मंगल अगर मारक हो तभी दान करना चाहिए। तो इस प्रकार से आठ दिनों के अंदर आप मंगल देव के बीज मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। यदि आप यह नहीं कर सकते तो आप किसी के द्वारा इसको करा भी सकते हैं। हमारे द्वारा भी यह जप किया जाता है। यदि आप चाहें तो हमें भी इसके लिए आप स्क्रीन पर दिए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। तो साथियों, आज के वीडियो में मैंने आपको बताया मंगल देव के बीज मंत्र के बारे में, इसे कैसे जपें, कैसे सिद्ध करें। यदि स्टिल आपका कोई एडिशनल क्वेरी है या कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से अपडेट कर सकते हैं या स्क्रीन पर जो नंबर आ रहे हैं उन पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही फ्री वीडियोज के लिए देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल। आप सभी का समय शुभ हो। जय श्री राम।